नमस्कार दोस्तों Asv Knowledge की इस नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आपने कभी ना कभी एक मिसाल तो जरूर सुनी होगी, पांचों उंगली घी में और सर कढ़ाई में। और ये मिसाल तब दी जाती है जब किसी का समय सबसे अच्छा चल रहा होता है। लेकिन अगर हम आपसे कहें कि फ्रांस का अच्छा समय इस वक्त भारत की वजह से चल रहा है, दुनिया भर में फ्रांस के जितने भी राफेल बिक रहे हैं उनके पीछे की एक वजह भारत भी है, तो क्या आप हमारी बात पर यकीन करोगे? शायद नहीं। लेकिन पिछले कल फ्रांस ने खुद इस बात को एडमिट किया है। जी हाँ, अब पूरी खबर क्या है चलिए जानते हैं, लेकिन उससे पहले प्लीज इस वीडियो को लाइक कर लीजिए ताकि हमें आपके लिए और भी ऐसी ही वीडियोस बनाने का मोटिवेशन मिलता रहे। तो दोस्तों, ये बात है साल 2006 की। साल 2006 में फ्रांस ने पहली बार अपने आर्मी डे परेड शो के दौरान दुनिया को पहली बार अपना राफेल शो किया था। लेकिन किसी भी देश ने उस वक्त राफेल को खरीदने में अपना इंटरेस्ट नहीं दिखाया था। ऐसा इसलिए नहीं क्योंकि राफेल के अंदर कोई कमी थी या फिर राफेल दूसरे देशों की उम्मीदों पर खरा नहीं उतरा था, बल्कि ये इसलिए हो रहा था क्योंकि डिफेंस मार्केट में उस वक्त अमेरिका और रशिया की ही मोनोपोली चलती थी। अगर किसी देश को फाइटर जेट चाहिए होता था तो वो या तो अपने लिए फाइटर जेट अमेरिका से खरीदा करते थे या फिर रशिया से। लेकिन इसके 10 साल बाद यानी कि साल 2016 में भारत ने अमेरिका और रशिया की इस मोनोपोली को तोड़ते हुए पहली बार फ्रांस से एक साथ 36 राफेल को खरीदकर पूरी दुनिया को हैरान कर दिया और राफेल रातों रात पूरी दुनिया में फेमस हो गया। दुनिया भर के डिफेंस एक्सपर्ट्स की जुबान पर सिर्फ राफेल का ही नाम था, क्योंकि हर कोई ये बात जानता था कि भारत जब भी कोई हथियार लेता है उससे पहले भारत पूरी तरह से उस हथियार को ठोक पीट के और जांच परख कर ही लेता है। और भारत द्वारा राफेल खरीदे जाने के बाद पूरी दुनिया को पहली बार राफेल का पोटेंशियल दिखाई दिया और भारत द्वारा राफेल खरीदे जाने के बाद ही हर कोई राफेल लेने के लिए लाइन में लग गया और धड़ाधड़ फ्रांस को राफेल के ऑर्डर्स मिलने शुरू हो गए। और भारत की इसी मेहरबानी का नतीजा है कि राफेल इस वक्त दुनिया के सबसे पॉपुलर फाइटर जेट्स की लिस्ट में टॉप पर आ गया है। और हालत अब ये हो चुकी है कि फ्रांस राफेल के ऑर्डर्स तक को संभाल पाने में फेल हो गया है। दरअसल आप सभी लोग अपनी स्क्रीन पर बिजनेस इंसाइडर के इस न्यूज आर्टिकल को देखिए, जिसमें ये बताया गया है कि राफेल की पॉपुलैरिटी इतनी ज्यादा बढ़ गई है कि राफेल के मैन्युफैक्चरर्स चाहकर भी प्रोडक्शन डिमांड को पूरा नहीं कर पा रहे। रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग हाल ही में एक British media think tank ने अपनी रिपोर्ट में ये बताया है कि राफेल की पेरेंटल कंपनी Dassault Aviation को एक साल में राफेल के लगभग ऑन एन एवरेज 30 से भी ज़्यादा यूनिट्स के ऑर्डर मिल रहे हैं, जबकि Dassault Aviation एक साल में सिर्फ 15 से 18 राफेल ही मैन्युफैक्चर कर पा रही है। पिछले साल तो हालत ये थी कि Dassault Aviation को किसी भी हाल में 18 राफेल डिलीवर करने थे, लेकिन वो सिर्फ पंद्रह राफेल ही डिलीवर कर पाए थे। रिपोर्ट्स की माने तो साल 2016 में भारत द्वारा राफेल खरीदने के बाद Egypt ने फ्रांस से 30 राफेल खरीदे थे। Egypt के बाद Greece, जो कि तुर्की का सबसे बड़ा राइवल है, उसने भी फ्रांस से 18 राफेल खरीदे थे और उसके बाद ये सिलसिला लगातार जारी है। और अकेले साल 2021 में फ्रांस को राफेल के 146 यूनिट्स के ऑर्डर मिले थे। यहाँ तक कि इस वक्त राफेल की लॉग बुक में एडवांस में 260 से भी ज़्यादा राफेल के ऑर्डर्स पेंडिंग में पड़े हैं, जिसमें से एक सौ चौहत्तर राफेल तो खुद फ्रांस के हैं, 80 यूएई के, 42 इंडोनेशिया के और रिपीटेड में 10 ऑर्डर Egypt के और लगभग 22 राफेल के ऑर्डर क्रोएशिया की तरफ से मिले हुए हैं। और अभी भी सऊदी अरब के साथ 100 और भारत के साथ 26 और राफेल को लेकर बातचीत चल रही है। Dassault Aviation के पास ऑर्डर्स इतने ज़्यादा हैं कि हाल ही में Dassault Aviation ने भारत के नागपुर में बनी राफेल फैक्ट्री से भी इन ऑर्डर्स को पूरा करने के बारे में भारत के साथ बातचीत शुरू की थी। राफेल की बढ़ती पॉपुलैरिटी के ऊपर खुद Dassault Aviation के चीफ ने भारत का शुक्रिया अदा करते हुए भारत को थैंक यू भी बोला है। उन्होंने हाल ही में अपनी तरफ से एक स्टेटमेंट रिलीज करते हुए ये कहा है कि हमारा राफेल आज जिस मुकाम पर है उसके पीछे भारत का भी एक काफ़ी बड़ा रोल है, क्योंकि जिस समय पर हमें सपोर्ट की सबसे ज़्यादा ज़रूरत थी उस समय पर भारत ने हमारे राफेल पर विश्वास दिखाया था। वो भारत ही था जिसने दुनिया को दिखाया था कि इस दुनिया में राफेल नाम का कोई फाइटर जेट एग्जिस्ट भी करता है, जो कि भले ही रशियन और अमेरिकन कंपनी का नहीं है लेकिन उनसे ज़्यादा दमदार है। इतना ही नहीं, उन्होंने तो ये तक कह दिया है कि अगर भारत नहीं होता तो शायद हम आज यहाँ तक नहीं पहुँच पाते। वैसे आपको क्या लगता है, क्या भारत को राफेल के इन ऑर्डर्स को पूरा करने में फ्रांस की मदद करनी चाहिए या फिर नहीं? कमेंट करके ज़रूर बताना। और जाने से पहले Asv Knowledge channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना ताकि आने वाली सभी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जय हिंद, जय भारत।